Hey guys, welcome to study with Sunil. देखिए दोस्तों, Rajasthan Gk के लिए अपन ने जो क्वेश्चन आंसर की सीरीज शुरू कर रखी है उसको अपन कंटिन्यू करते हैं और आज का लेसन अपन शुरू करते हैं। देखिए पहला क्वेश्चन आपको देखा है, राजस्थान में सागवान के वन कहाँ पर नहीं पाए जाते? कहाँ पर नहीं पाए जाते वो आपको बताना है, कहाँ पर पाए जाते हैं ये नहीं बताना, ठीक है। चार ऑप्शन आपको दे रखे हैं, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, सिरोही और डूंगरपुर। देखिए सागवान के वन उगने के लिए जो वर्षा होनी चाहिए वो 80 सेंटीमीटर से लेकर 110 सेंटीमीटर तक होनी जरूरी है। और राजस्थान का जो सदर्न पार्ट है, दक्षिण राजस्थान है, वहाँ पर सागवान के वन पाए जाते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दूं कि इस क्वेश्चन का जो आंसर होगा वो सिरोही जिला होगा। बांसवाड़ा में और डूंगरपुर में तो प्रमुख रूप से सागवान के वन पाए ही जाते हैं और चित्तौड़गढ़ में भी थोड़े बहुत वन पाए जाते हैं, लेकिन सिरोही में सागवान के वन नहीं पाए जाते, इसलिए ऑप्शन थर्ड क्या होगा, इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला क्वेश्चन देखो, राजस्थान में त्याग प्रथा का संबंध किस वर्ग से था? राजस्थान में त्याग प्रथा का संबंध कौन से वर्ग से था? ब्राह्मण वर्ग से था, क्षत्रिय वर्ग से, वैश्य या फिर शूद्र? त्याग प्रथा, तो इसका आंसर कौन सा होगा? अक्षत्रिय इसका करेक्ट आंसर होगा। त्याग प्रथा जो थी वो राजपूत जाति के अंतर्गत जो विवाह होता था उसमें विवाह के अवसर के ऊपर लड़की वालों से मुंह मांगी दान दक्षिणा का प्रयास किया जाता था और ये जो दान दक्षिणा थी इसी को त्याग प्रथा के नाम से जाना जाता था। तो राजपूत जाति के अंतर्गत ये प्रमुख रूप से प्रचलित थी और इसको सर्वप्रथम गैर कानूनी किसने घोषित किया था? जोधपुर की रियासत ने 1841 के अंतर्गत इसको सर्वप्रथम गैर कानूनी घोषित किया था। तो अक्षत्रिय वर्ग से ये संबंधित है। करवा चौथ का व्रत मनाया जाता है। करवा चौथ का व्रत कब मनाया जाता है ये आपको बताना है कि भाद्रपद कृष्ण चतुर्थी को, श्रावण कृष्ण चतुर्थी को, वैशाख कृष्ण चतुर्थी को या कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को। करवा चौथ का व्रत कब मनाया जाता है? देखिए करवा चौथ का व्रत क्यों मनाते हैं? देखिए सुहागिन जो स्त्रियां होती हैं वो अपने पति की दीर्घ आयु के लिए, अपने पति की लंबी आयु के लिए या फिर वंश की वृद्धि के लिए इस करवा चौथ के व्रत को मनाती हैं। हालांकि कुछ पुरुष भी हैं जो भी इस व्रत को मनाते हैं। अब वो क्यों मनाते हैं, वो क्यों करते हैं, ये तो वो ही जाने, शायद अपने पार्टनर की लंबी उम्र के लिए वो भी करते होंगे। लेकिन देखिए करवा चौथ जो है ना, इसमें चौथ माता का जो मंदिर है वो राजस्थान में कहाँ पर है? तो वो है सवाई माधोपुर में। सवाई माधोपुर में चौथ का बरवाड़ा नाम की एक जगह है, वहाँ पर चौथ माता का मंदिर है। ये जो चौथ माता है इसकी सवारी के बारे में कई बार एग्जाम में पूछा जाता है, इसकी सवारी क्या है? तो बकरी सवारी है चौथ माता की, ठीक है। कंजर जो जाति है उसकी आराध्य देवी है ये चौथ माता, इसको आप ध्यान रखना। कार्तिक कृष्ण चतुर्थी को करवा चौथ का व्रत किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखो, मेवाड़ के किस महाराणा ने संगीत के ऊपर ग्रंथ लिखा? मेवाड़ का वो कौन सा महाराणा था जिसने संगीत पर ग्रंथ लिखा? महाराणा उदय सिंह, महाराणा प्रताप सिंह, महाराणा कुंभा या फिर महाराणा अमर सिंह?
संगीत प्रेमी कौन था? देखिए महाराणा कुंभा क्या होगा इसका करेक्ट आंसर होगा। महाराणा कुंभा को संगीत सम्राट के नाम से भी जाना जाता है। महाराणा कुंभा ने अपने जीवन काल में संगीत राज नाम से, सुधा प्रबंध, संगीत मीमांसा, संगीत शास्त्र नाम से कई ग्रंथों की रचना भी की है। जयदेव की एक कृति है, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो, गीत गोविंद। गीत गोविंद नाम से जयदेव की एक कृति है। इसके ऊपर एक रसिक प्रिया नाम से महाराणा कुंभा ने एक टीका लिखी है, तो ये भी कई बार एग्जाम में पूछा जाता है। इसके अलावा महाराणा कुंभा के द्वारा एक उपाधि ग्रहण की गई थी, इसको अभिनव भरताचार्य के नाम से भी जाना जाता है। तो महाराणा कुंभा संगीत सम्राट, संगीत राज, सुधा प्रबंध, संगीत मीमांसा और संगीत शास्त्र की इन्होंने रचना की थी और गीत गोविंद के ऊपर इन्होंने एक रसिक प्रिया नाम से टीका लिखी है। गीत गोविंद रचना किसकी है? जयदेव की है। अभिनव भरताचार्य, महाराणा कुंभा। राजस्थान में स्थित सबसे पुराना सीमेंट का कारखाना कहाँ पर है? राजस्थान में स्थित सीमेंट का सबसे पुराना कारखाना कहाँ पर है? सवाई माधोपुर, मोड़क, ब्यावर या लाखेरी? देखिए सीमेंट का सबसे पुराना कारखाना पूछा आपको। अगर सीमेंट का सबसे बड़ा कारखाना पूछा जाता तो वो होता निम्बा खेड़ा चित्तौड़गढ़। अगर सफ़ेद सीमेंट का प्रथम कारखाना पूछा जाता तो वो होता गोटन नागौर। अगर आपको सफ़ेद सीमेंट का सबसे बड़ा कारखाना पूछा जाता तो वो होता खारिया खंगार जोधपुर। लेकिन आपको पूछा है कि राजस्थान में स्थित सीमेंट का सबसे पुराना कारखाना, तो वो कौन सा है? लाखेरी। और लाखेरी कहाँ पर आपका? बूंदी में है। तो लाखेरी क्या हो जाएगा इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देखो, कान्हड़दे प्रबंध के रचयिता कौन है? कान्हड़दे प्रबंध के रचयिता कौन है? नयन सुख, राम भट्ट, पद्मनाथ या हेमकवि? इसके रचयिता जो भी हैं उसके बारे में आपको बता दूं कि जालोर के जो शासक थे कान्हड़देव सोनगरा, उसके दरबारी साहित्यकार थे। कान्हड़देव जो प्रबंध लिखा गया है वो कौन सी भाषा में लिखा गया है? तो ये संस्कृत भाषा में लिखा गया। अच्छा, ये जो कान्हड़देव प्रबंध है इसमें किन चीज़ों को लिखा गया, कौन सी बातों को लिखा गया? तो इसके अंतर्गत किस चीज़ का उल्लेख है? अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा जालोर के ऊपर आक्रमण किया गया था, उसका विस्तृत वर्णन संस्कृत भाषा में इस कान्हड़दे प्रबंध के अंतर्गत किया गया। यह रचना किसकी है? पद्मनाथ के द्वारा कान्हड़दे प्रबंध लिखा गया, जो कि जालोर के शासक कान्हड़देव सोनगरा के दरबारी साहित्यकार थे। देखिए कुछ स्टूडेंट के द्वारा कल जो मैंने वीडियो प्रोवाइड करवाया था आपको Rajasthan Gk का, उसमें ऑनलाइन जो चल रहा था उस समय काफ़ी स्टूडेंट के कमेंट आ रहे थे। मैंने ऑफलाइन होने के बाद में उन कमेंट को देखा तो एक दो स्टूडेंट के कमेंट थे जो कि ये कर रहे थे कि सर इतने ही क्वेश्चन कैसे करवाइए, वीडियो को थोड़ा लंबा कीजिए, कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन तो वीडियो में करवाइए, आप 10 से 15 क्वेश्चन ही करवाते हैं। देखो 10 से 15 क्वेश्चन नहीं होते वीडियो में, आप अगर हर एक क्वेश्चन को ध्यान से देखते हैं तो मैं हर एक क्वेश्चन में उसके साथ साथ में कम से कम 5 से 7 फैक्ट्स या 10 फैक्ट्स तक भी आपको बताता हूं जो कि क्वेश्चन से अलग होते हैं।
हालांकि होते हैं आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से सारे इंपॉर्टेंट ही हैं, लेकिन उस क्वेश्चन से हटकर मैं आपको काफ़ी चीज़ें बताता हूं, तो उसका आप कभी नोट डाउन नहीं करते, आप केवल और केवल इस एक क्वेश्चन के ऊपर ही ध्यान देते हैं। वो सारी चीज़ें उस क्वेश्चन से रिलेटेड ही होती हैं। जैसे देखिए इसी क्वेश्चन में देख लो आप, ये थार का कल्प वृक्ष यहाँ पर लिखा गया। ये जो थार का कल्प वृक्ष है वो किसको कहा जाता है? शायद आप में से सभी को पता होगा कि थार का कल्प वृक्ष है वो किसको कहा जाता है, खेजड़ी को कहा जाता है। आपको ये भी पता होगा कि राजस्थान का गौरव किसको कहते हैं, इसी खेजड़ी को कहते हैं। आपको ये भी पता होगा कि राजस्थान का कल्प वृक्ष किसको कहते हैं, तो ये भी खेजड़ी को कहते हैं। आपको ये भी पता होगा कि राजस्थान का कल्प तरु किसको कहते हैं, ये भी खेजड़ी को कहते हैं। आपको पता होगा कि राजस्थान का राज्य वृक्ष किसको कहते हैं, खेजड़ी को ही कहते हैं। लेकिन क्या आपको पता है कि राजस्थान का जो राज्य वृक्ष है खेजड़ी, वो कब घोषित किया गया था? देखिए वो इकतीस अक्टूबर उन्नीस सौ तिरासी को घोषित किया गया था। हो सकता है आप में से पता हो बहुत से जनों को, तो आप में से ये भी पता होगा कि इसको स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है, खेजड़ी को जांटी के नाम से जाना जाता है। सर हम तो राजस्थान विशेष में रहते हैं इसलिए हमको तो सबको पता है कि इसको जांटी बोलते हैं। तो फिर आपको ये भी पता होगा कि राजस्थानी भाषा के अंतर्गत इस खेजड़ी को किस नाम से पुकारा जाता है। सर हमें तो पता है किस नाम से पुकारा जाता है, सिमलो के नाम से पुकारा जाता है राजस्थानी भाषा में। तो फिर आपको ये भी पता होगा कि ग्रंथों के अंतर्गत इस खेजड़ी का किस नाम से वर्णन किया गया है, तो ग्रंथों के अंतर्गत इस खेजड़ी का समी नाम पुकारा गया, समी, ठीक है। आपको ये भी पता होगा कि इस खेजड़ी का वैज्ञानिक नाम क्या है, वैज्ञानिक भाषा में इस खेजड़ी को किस नाम से जाना जाता है, तो हमें तो पता है, क्या पता है, प्रोसोपिस सिनेरेरिया, प्रोसोपिस सिनेरेरिया नाम से इसका वैज्ञानिक नाम है। क्या आपको पता है खेजड़ी की जो पूजा है वो विजयादशमी के दिन या फिर दशहरे के ऊपर इसकी खेजड़ी की पूजा की जाती है। क्या आपको पता है कि खेजड़ी जो है उसकी हरी पत्ती को किस नाम से जाना जाता है, लूम के नाम से जाना जाता है। आपको तो ये भी पता होगा कि हरी पत्ती जो है वो सूख जाती है खेजड़ी की, उसके बाद में इसको खोखा बोलते हैं। खेजड़ी की जो फली होती है उसको सांगरी बोलते हैं। सर हमें तो पता है, अगर आपको पता है तो आप ये बताइए कि खेजड़ी की जो कीड़ा लगता है, कीड़े का नाम क्या है? आप सभी कमेंट कर सकते हैं उस कीड़े का नाम क्या है। उस कीड़े का नाम है सलेस्ट्रमा, सलेस्ट्रमा नाम का कीड़ा लगता है। अच्छा ये तो कीड़ा लगता है, इसमें एक कवक भी लगता है, कीड़ा अलग है कवक अलग है। कवक जो लगता है उसका नाम क्या है, उसका नाम भी आपको तो पता होगा, ग्राइकोट्रमा, ग्राइकोट्रमा। इसके अलावा खेजड़ी जो है वो राजस्थान में रेगिस्तान के प्रसार को रोकती है, आपको पता है। आपको ये भी पता होगा कि खेजड़ी दिवस कब मनाया जाता है, कब मनाया जाता है, 12 सितंबर उन्नीस सौ अठहत्तर से खेजड़ी दिवस है वो हर वर्ष मनाया जाता है। पता है ना आपको, तो सब पता है आपको, तो मैं तो आपको फालतू में ही बता रहा हूँ। बहुत से ऐसे स्टूडेंट हैं जिनको ये शिकायत रहती है कि सर क्वेश्चन कम बताते हैं। अरे क्वेश्चन कम नहीं बताता, आप गौर नहीं करते, आप केवल इतना ही गौर करते हैं कि जो क्वेश्चन बताया है, लिखा गया है, उसी पर गौर करते हैं। उसके साथ में मैं आपको कितने फैक्ट्स बताता हूँ, अगर आप उन सबको नोट डाउन करते हैं, सबको याद करते हैं, तो एक क्वेश्चन के साथ में आप जैसे इसी क्वेश्चन को देख लीजिए, इस क्वेश्चन में मैंने आपको सत्रह से अठारह पॉइंट बताए हैं। आप चाहें तो वीडियो को एक बार रिवाइंड करके देख लेना ऑफलाइन होने के बाद में। तो ध्यान से देखा करो, इसमें कीड़ा कौन सा लगता है, इसमें कवक कौन सा लगता है, खेजड़ली दिवस कब मनाया जाता है, ग्रंथों में इस नाम किस नाम से पुकारा है, राजस्थानी भाषा में इसको क्या बोलते हैं, वैज्ञानिक भाषा में इसको क्या बोलते हैं, इसकी पूजा कौन से दिन की जाती है, स्थानीय भाषा में क्या बोलते हैं, पश्चिमी राजस्थान में सबसे ज़्यादा पाया जाता है, ये राज्य वृक्ष कौन सा है, कब इसको राज्य वृक्ष घोषित किया गया था, इसके अलावा इसके उपनाम कौन कौन से हैं। बहुत से क्वेश्चन बनते हैं हर एक चीज़ से रिलेटेड। तो ऐसी शिकायत मत किया करो आप, जितना आपको प्रोवाइड करवाया जाता है उतना देख लिया करो, वरना अगर आपको वीडियो अच्छा नहीं लगता है तो कोई आपके ऊपर ज़बरदस्ती नहीं है, आप मुझे कोई पेमेंट यहाँ पर पे नहीं करे हो, अच्छा नहीं लगता है तो मत देखा करो, कोई ज़बरदस्ती नहीं है। देखो अगला क्वेश्चन, किस राज्य के साथ में राजस्थान की सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा लगती है? अंतर्राज्यीय सीमा, अंतर्राष्ट्रीय सीमा की यहाँ पर बात नहीं हो रही, कौन से राज्य के साथ में राजस्थान की सबसे छोटी अंतर्राज्यीय सीमा लगती है? तो देखिए पहले तो आपको ये पता होना चाहिए कि राजस्थान की अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाले कौन कौन से राज्य हैं। तो देखिए वो इसमें एक तो आता है पंजाब, एक आता है हरियाणा, एक आता है उत्तर प्रदेश, एक मध्य प्रदेश और एक गुजरात। पांच राज्य अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं। सबसे छोटी आपको पूछी है तो सबसे छोटी इसका आंसर कौन सा हो जाएगा? पंजाब हो जाएगा। पंजाब की जो सीमा लगती है वो सबसे छोटी लगती है, तो कितनी लगती है? नवासी किलोमीटर की लगती है। अच्छा ये तो सबसे छोटी लगती है, इसका मतलब सबसे बड़ी कौन सी लगती है एग्जाम में वो भी आ सकता है, तो मध्य प्रदेश की लगती है। कितनी लगती है? सोलह सौ किलोमीटर की लगती है। उसके बाद में गुजरात की कितनी लगती है? तो गुजरात की लगती है एक हज़ार बाईस किलोमीटर की। अच्छा हरियाणा की कितनी लगती है? तो हरियाणा की लगती है बारह सौ बासठ किलोमीटर की। सर एक और रह गया, बिल्कुल रह गया, उत्तर प्रदेश रह गया, उसकी कितनी लगती है? आठ सौ सतहत्तर किलोमीटर की लगती है। अच्छा सर ये पांच राज्यों के साथ में सीमा लगती है, ये टोटल कितनी हो गई? तो बेटा ये टोटल हो गई चार हज़ार आठ सौ पचास। ये अंतर्राज्यीय सीमा बनाते हैं। तो सर अंतर्राष्ट्रीय सीमा कौन सी है? अंतर्राष्ट्रीय सीमा पाकिस्तान के साथ में लगती है हमारी, और वो कितनी है? एक हज़ार सत्तर किलोमीटर की है। सर एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन पूछा जाता है कि राजस्थान की स्थलीय सीमा कितनी है, तो आपको क्या करना है? आपको ये करना है कि पाँच हज़ार नौ सौ बीस लिखना है। सर ये क्यों लिखना है? क्योंकि ये चार हज़ार आठ सौ पचास तो अंतर्राज्यीय सीमा हो गई और एक हज़ार सत्तर किलोमीटर ये अंतर्राष्ट्रीय सीमा हो गई, इसलिए टोटल स्थलीय सीमा अगर आपको पूछा जाए तो पाँच हज़ार नौ सौ बीस किलोमीटर आपको लिखनी है, वरना अलग अलग पूछा जाए तब तो आपको कोई दिक्कत ही नहीं है, बिल्कुल लिख दोगे। आपको एग्जाम में ये भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि राजस्थान का वो कौन सा जिला है जो कि सबसे ज़्यादा अंतरराज्यीय सीमा बनाता है। अंतर्राज्यीय सीमा की बात कर रहा हूं मैं, तो अंतर्राज्यीय सीमा इसका मतलब ये पांच राज्य ऐसे हैं जिसके साथ में राजस्थान अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है, इनमें से अगर यूपी को भी इंक्लूड कर लें तो, तो सबसे बड़ी सबसे लंबी अंतर्राज्यीय सीमा बनाने वाला राजस्थान का वो जिला कौन सा है ये आपसे पूछ ले, तो वो कौन सा जिला है? झालावाड़ जिला है।
ठीक है, किसके साथ में लगाता है सर ये? ये मध्य प्रदेश के साथ में लगाता है झालावाड़। तो फिर सर सबसे छोटी सीमा लगाने वाला राजस्थान का वो कौन सा जिला है जो कि अंतर्राज्यीय सीमा सबसे छोटी लगाता है? तो वो है बाड़मेर। सर ये किसके साथ में लगाता है? तो ये गुजरात के साथ में लगाता है। ठीक है, तो ये तो बात कर ली अपन ने। अब देखो चार जिले राजस्थान के ऐसे हैं जो कि दो दो राज्यों के साथ में सीमा बनाते हैं। राजस्थान के चार जिले ऐसे हैं जो कि दो दो राज्यों के साथ में सीमा बनाते हैं। ये अपन अंतर्राज्यीय सीमा की बात करें, इसलिए इससे रिलेटेड जितने भी फैक्ट्स बनते हैं वो मैं आपको सारे बताने वाला हूं। आप चाहें तो नोट डाउन कर सकते हैं, वरना इसको सुन लेना। जब भी आप फ्री हो इस वीडियो को दोबारा देख लेना, दो तीन बार देख लेंगे तो ये सारे फैक्ट्स आपको याद हो जाएंगे। देखिए वो चार जिले कौन कौन से हैं जो कि दो दो राज्यों के साथ में सीमा बनाते हैं, तो उसमें एक नाम आता है हनुमानगढ़ का। हनुमानगढ़ जो है वो कौन कौन से राज्यों के साथ में सीमा बनाता है? तो एक तो पंजाब और एक हरियाणा। दूसरा जो यहाँ पर जिला आता है उसका नाम है भरतपुर। भरतपुर जो जिला है वो हरियाणा और उत्तर प्रदेश के साथ में सीमा बनाता है। उसके बाद में तीसरा जिला आता है धौलपुर। धौलपुर जिला उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश के साथ में सीमा बनाता है। उसके बाद में चौथा और लास्ट आता है बांसवाड़ा। बांसवाड़ा मध्य प्रदेश और गुजरात के साथ में ये अंतर्राज्यीय सीमा बनाता है। अब अंतर्राज्यीय सीमा की बात करें तो लगे हाथ अंतर्राष्ट्रीय सीमा की भी बात कर लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय सीमा मैंने आपको बताई है कि 1070 किलोमीटर की है। अच्छा, ये जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा ये 1070 किलोमीटर की राजस्थान की है। अगर आपको टोटल पूछे, क्योंकि राजस्थान तक ही तो केवल पाकिस्तान की सीमा लगती नहीं है, ऊपर पंजाब में भी लगती है, जम्मू कश्मीर में भी लगती है, नीचे गुजरात में भी लगती है। तो अगर टोटल आपसे पूछ ले एग्जाम में तो वो 3310 किलोमीटर होगा। अब ये जो 1070 किलोमीटर की सीमा लगती है, इसमें भी राजस्थान के कौन कौन से जिले शामिल होते हैं? तो देखिए इसमें एक आता है श्री गंगानगर। श्री गंगानगर की जो सीमा लगती है वो 210 किलोमीटर की लगती है। बाद में दूसरा नंबर आता है बीकानेर का। बीकानेर की जो सीमा लगती है वो एक सौ अड़सठ किलोमीटर की लगती है। तीसरा नंबर आता है इधर जैसलमेर का। जैसलमेर की सीमा लगती है चार सौ चौंसठ किलोमीटर की। और लास्ट आता है अपना नंबर बाड़मेर का। बाड़मेर की जो सीमा लगती है वो 228 किलोमीटर की लगती है। अब अगर आपसे एग्जाम में इस तरीके से क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा के ऊपर स्थित जो सबसे कम सीमा बनाने वाला राजस्थान का वो कौन सा जिला है, तो आपको क्या करना है, बीकानेर करना है, क्योंकि एक सौ अड़सठ किलोमीटर सबसे कम इसी की लगती है। अगर आपको ये पूछ ले कि अंतर्राष्ट्रीय सीमा पर स्थित राजस्थान का वो कौन सा जिला है जो कि सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा बनाता है, तब आपको जैसलमेर करना है, क्योंकि जैसलमेर है वो चार सौ चौंसठ किलोमीटर की सीमा बनाता है। ठीक है, अब ये जो अंतर्राष्ट्रीय सीमा है वो राजस्थान से बात कर रहे हैं अपन, तो राजस्थान में कहाँ से शुरू होती है, तो वो श्री गंगानगर से तो शुरू होती है। हिंदू मलकोट नाम की एक जगह है गंगानगर में, वहाँ से लेकर के ये शाहगढ़ बाखासर तक, बाड़मेर तक जाती है। ठीक है, 1070 किलोमीटर की टोटल इसकी लंबाई है। तो जितने भी फैक्ट्स बनते हैं अंतर्राज्यीय सीमा से, अंतर्राष्ट्रीय सीमा से, वो मैं आपको सारे बता चुका हूँ।
शीतला माता का मेला कब लगता है? देखिए शीतला माता का मेला कब लगता है यह आपसे पूछा है। चैत्र शुक्ल पूर्णिमा को लगता है, चैत्र कृष्ण अमावस्या को लगता है, या चैत्र कृष्ण अष्टमी को लगता है, या चैत्र शुक्ल अष्टमी को लगता है शीतला माता का मेला। देखिए जयपुर के महाराजा थे सवाई माधो सिंह, उन्होंने चाकसू गांव जो कि जयपुर में है, चाकसू गांव, सील की डूंगरी का नाम आपने सुना होगा, वहीं पर शीतला माता का मंदिर बनवाया था। किसने? सवाई माधो सिंह ने, जो कि जयपुर के महाराजा थे। यह जो शीतला माता है इसको कई उपनामों से जाना जाता है। इसी को चेचक की देवी कहा जाता है, इसी को बोदरी की देवी कहा जाता है। अगर आप राजस्थान के ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो आप बोदरी का नाम आपने सुना ही होगा बिल्कुल। तो इसी को चेचक की देवी, इसी को बोदरी की देवी, इसी को शेडल माता और इसी को महामाई और बच्चों की संरक्षिका के रूप में भी शीतला माता को ही पूजा जाता है। ये जो शीतला माता है इसका मे, मेला लगता है चैत्र कृष्ण अष्टमी के दिन लगता है। कहने का मतलब है कि प्रतिवर्ष चैत्र कृष्ण अष्टमी को शिलाष्टमी मनाई जाती है, इसी दिन बांसोड़ा मनाया जाता है और इसका मेला लगता है। तो चैत्र कृष्ण अष्टमी क्या होगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर होगा। तो उम्मीद है आपको इस वीडियो से कुछ ना कुछ नया ही जानने को मिला होगा। And for the time being this is the complete analysis of the video and thanks for listening. As always God bless you all.